नमस्कार, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूँ अपने सभी प्रिय दर्शकों का और नव वर्ष की शुभकामनाएँ। शुभ योगों के बीच में आ रहा है साल 2023। धन, खुशी, प्यार, मोहब्बत, सुख, समृद्धि पाना चाहते हैं तो साल 2023 के पहले दिन से ही ये उपाय करने शुरू कर दें। आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएँ, Facebook और Instagram पर हमें फॉलो करें। नए साल 2023 के दिन पहला दिन जो है वो इतवार पड़ रहा है, यानी रविवार। शिव सिद्ध और सर्वार्थ सिद्ध जैसे महायोग बन रहे हैं। साल के पहले दिन ही शुभ योगों का भंडार है। भारतीय ज्योतिष की बात करें, शास्त्रों की बात करें तो काफी महत्वपूर्ण दिन है आज का। ज्योतिष में इन शुभ योगों का बहुत बड़ा वर्णन है। ये योग सुख, समृद्धि, खुशियां देते हैं। साल 2023 का शुरुआत जल्द ही होने वाला है और पहले दिन ही, रविवार के दिन ही कई शुभ योग बन रहे हैं जो सुख कारक हैं, तरक्की के कारक हैं, बेहद कारगर हैं। पहले दिन रवि, शिव, शश और सर्वार्थ सिद्धि योग, हंस योग जैसे महायोग का निर्माण हो रहा है। हंस योग देवगुरु बृहस्पति बनाते हैं और शश योग शनिदेव बनाते हैं। ये कब बनता है? जब केंद्र स्थान में अपनी ही स्वराशि में हो या उच्च राशि में हो तो हंस योग और शश योग का निर्माण होता है। इन शुभ शुभ योगों के बीच में नए साल का आना एक अद्भुत समय होगा। नए साल का पहला दिन अच्छा तो कहते हैं सारे दिन अच्छे। ये एक ऐसी हम लोगों की बोलचाल भाषा में हम ऐसा बोलते हैं। तो अपने सपने पूरे करना चाहते हैं साल 2023 में, सुख समृद्धि खुशियां पाना चाहते हैं आप साल 2023 में और जीवन में कोई अड़चन ना आए, 2023 बिना परेशानियों के बीते, तो आइए जानते हैं इन शुभ योगों के बीच में 2023 को और अच्छा बनाने के लिए कौन-कौन से अच्छे और सटीक उपाय हम कर सकते हैं। साल 2023 का पहला दिन शिव योग, रवि योग, शश योग, सिद्ध योग और सर्वार्थ सिद्धि योग और हंस योग जैसे महायोग, राजयोग बन रहे हैं और जो भी शुभ काम किए जाएंगे उनमें शुभ परिणाम मिलने तय हैं। निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी। तो आइए जानते हैं कौन-कौन से उपाय हैं जिनको करके हम पूरे साल तरक्की को पा सकते हैं। नए साल 2023 में पहले दिन रवि नामक शुभ योग बन रहा है। इस दिन जल में गुड़हल और गुड़ डालकर सूर्यदेव को जल अर्पित करें। साथ ही साथ आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करें, सूर्य के मंत्रों का जाप करें और शत्रुओं पर आप विजय प्राप्त करेंगे, परेशानियों पर पूरे साल विजय प्राप्त करेंगे। सूर्य आपको सम्मान दिलाएगा, समाज में तरक्की दिलाएगा।
आपके और आपके पिता के भाग्य में वृद्धि कराएगा और आपकी सरकारी संपत्ति को बढ़ाएगा, सरकारी कामों में विजय दिलाएगा, नौकरी हो या व्यापार हो वहाँ पर उच्च पद दिलाएगा। और साल भर आपके ऊपर सूर्य की कृपा रहेगी, धन संपदा आपके ऊपर बरसती रहेगी, मान सम्मान की प्राप्ति होगी, वाद विवाद, कोर्ट कचहरी, लड़ाई झगड़े, सरकारी दंड से कहीं ना कहीं राहत मिल जाएगी और तरक्की के आगे बढ़ने के कुछ नए मौके भी हर वक्त वक्त पर आपको मिलते रहेंगे। दूसरा उपाय करते हैं माता लक्ष्मी का। नया साल 2023 के पहले दिन सूर्यदेव को जल देने के बाद माँ लक्ष्मी का पूजन करना भी उत्तम माना गया है। शुभ योग में माँ लक्ष्मी का विधिवत आप पूजन अर्चन करें, आपके सभी काम बिना अड़चनों के पूरे साल पूरे होते रहेंगे। माता लक्ष्मी को पूजा करते वक्त 11 कौड़ियों पर हल्दी लगाकर माँ लक्ष्मी को अर्पित करें और बाद में इन कौड़ियों को लाल कपड़े में बांधकर अपनी तिजोरी या अलमारी में रख दें, जहाँ पर आप अपना धन सुरक्षित रखते हैं। ऐसा करने से पूरे साल भर आपके घर में माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी, आपकी कमाई में बरकत होगी। धन कमाने के और अच्छे अवसर मिले, इसके लिए हम क्या करें? साल के पहले दिन मछलियों को आटे की गोली खिलाएँ, साथ ही साथ गेहूँ और गुड़ को लाल कपड़े में बांधकर दान करें। ऐसा करने से कुंडली में सूर्य की स्थिति मजबूत होती है और साल भर आपको कष्ट नहीं होगा और जीवन में आ रही परेशानियाँ दूर होती हैं। ऐसा करने से धन कमाने के नए अवसर प्राप्त होंगे और शत्रुओं का प्रभाव भी कम हो जाएगा। साल 2023 में धन और समृद्धि को पाने के लिए कुछ और उपाय भी किए जा सकते हैं। 2023 में नौकरी और व्यवसाय में तरक्की के लिए या बेरोजगारों को अच्छा काम पाने के लिए सूर्यदेव को चीनी डालकर जल दें और गायत्री मंत्र का पाठ करें और उसके बाद चावल और गुड़ को बहते हुए जल में प्रभावित करें। बहता हुआ जल नदी, नहर कोई भी हो सकता है। मान्यता है कि ऐसा करने से नौकरी और व्यवसाय में तरक्की के योग बनने शुरू हो जाएँगे और साल भर धन वर्षा होती रहेगी। नए साल का आरंभ रविवार के दिन से हो रहा है। सूर्य जो है गुरु की राशि में होंगे तो ऐसा करने से आपके लिए ये उपाय बेहद लाभकारी रहेंगे और अपने घर के आसपास जो मंदिर है वहाँ जाकर गुरु का आशीर्वाद भी लें, यानी धर्म गुरु का। साल का पहला दिन और कुछ और ऐसे उपाय जिससे हमारी सेहत सही रहे, पैसा ही नहीं सेहत भी चाहिए। तो रोग और तनाव से मुक्ति पाने के लिए एक जल लें, एक जल भरा लोटा लें, उसमें लाल मिर्च के दाने डालें, लाल फूल डालें, चावल डालें और ये सब कुछ डालकर सूर्यदेव को अर्पित करें और मन ही मन ओम सूर्याय नमः मंत्र का जाप करते रहें। मंत्र का जाप करते करते अर्घ देते रहें और आप नमक का त्याग करें आज के दिन और मीठा भोजन ग्रहण करें, यानी साल के पहले दिन नमक का त्याग करें। और अगर ऐसा करते हैं तो बहुत ही अच्छा रहेगा। और साथ ही साथ तांबे का बर्तन, लाल कपड़ा, गेहूँ, लाल चंदन आदि का दान करना चाहिए। यह उपाय आपकी सेहत को दुरुस्त रखेगा और आपकी प्रतिष्ठा और मान सम्मान को आगे बढ़ाएगा, धन दौलत में वृद्धि करेगा।
कहते हैं पहले निरोगी काया, उसके बाद में आती है माया। तो यानी कि पहले सेहत, फिर उसके बाद में कुछ और। अगर आप इन उपायों को करते हैं तो निश्चित तौर पर आपके लिए साल 2023 की शुरुआत बहुत ही ज़बरदस्त होगी और आप आगे बढ़ेंगे। साल 2023 की शुरुआत रविवार से हो रही है, वैसे तो छुट्टी वाला दिन होगा, तो इस छुट्टी वाले दिन अपने घर में जो बड़े बुजुर्ग हैं उनका आप पैर दबाएं, उनका सम्मान करें, उनसे आशीर्वाद लें, उनसे बातचीत करें। जो घर के बड़े बुजुर्ग हैं उनके साथ वक्त बिताएं और आगे भी वक्त बिताते रहें। एक ही दिन नहीं, पूरे साल भर उनके साथ वक्त बिताएं। मंदिर, धर्म स्थान पर जरूर जाएं, दान पुण्य करें, ये सब आपके लिए शुभ रहेगा। और अगले दिन 2 तारीख से सोमवार आएगा, फिर मंगलवार आएगा, तो आप चाहें तो पहले सप्ताह में हर देवी देवताओं के लिए दिन के हिसाब से कोई दान पुण्य कर सकते हैं, उनकी मंगल आरती कर सकते हैं, मंदिर जा सकते हैं और उनका आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं। तो कुल मिलाकर साल के पहले दिन आप इन शुभ प्रयोगों को करें ताकि आपके ऊपर आने वाली परेशानियां आपके ऊपर प्रभाव ना डाल पाएं। अपनी माताजी के, अपने पिताजी के, अपने घर की बड़े बुजुर्गों के पैर छूने से, उनका आशीर्वाद लेने से रिश्ते बढ़िया होंगे। जब रिश्ते बढ़िया होते हैं तो ग्रह भी बढ़िया होते हैं। देखिए, सूर्य को खुश करना है तो पिता का आशीर्वाद लें, माँ को खुश करना है, चंद्रमा को खुश करना है तो माँ का आशीर्वाद लें। बहन और बेटी हैं आपके घर में, उनको खुश करके बुध को आप खुश करेंगे। भाई हैं बड़े आपके, उनका आशीर्वाद लेके मंगल को खुश करेंगे। आपकी पत्नी है, आपकी जो कुंवारी महिलाएं होती हैं, उनको खुश करके आप शुक्र को मजबूत करेंगे। शुक्र के बाद आप आ गए शनि को खुश करने के लिए, जो कर्मचारी हैं, जो स्वीपर हैं या जो भी आपके नीचे आप काम करते हैं, सर्वेंट हैं आपके, उनको खुश करेंगे तो शनि खुश हो जाएंगे। और जब आप मंदिर जाएंगे, धर्म संबंधी काम करेंगे तो राहु केतु का भी आशीर्वाद आपको मिल जाएगा। साल 2023 नेपच्यून ग्रह का साल है। नेपच्यून पे पानी की अधिकता ज़्यादा है, ये नीले रंग का दिखता है। और जैसे 1 जनवरी आएगी वैसे वैसे जनवरी फरवरी अभी कहीं कहीं पर ठंड का माहौल चल रहा है, तो मौसम और ठंडा होता चला जाएगा। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो ये आने वाला साल बहुत सारे लोगों के लिए बहुत ही शुभ परिणाम लेकर आएगा। इसके लिए हम एक वीडियो डाल रहे हैं, उसको आप देखिए ताकि आपको पता चल सके कि आपके लिए ये साल कितना शुभ है। तो उम्मीद करते हैं आपको मंगल ही मंगल रिजल्ट मिले इस साल में। खुश रहिए, प्रसन्न रहिए, आनंद में रहिए, मुस्कुराते रहिए और ऐसे ही चैनल से जुड़े रहिए। नमस्कार।